Hello viewers, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हमरा आज मेरे पास जो डिवाइस है ये है Redmi Note 10s smartphone. क्या दोस्तों eight G B RAM one twenty eight G B variant के साथ में मेरे पास ये डिवाइस है और काफ़ी इंटरेस्टिंग डिवाइस है और इसका मार्केट में अभी भी काफ़ी ज़्यादा हाइप है। तो आज इस वीडियो में इसी Redmi Note 10s smartphone को Unboxing करके eight G B one twenty eight G B variant की ऑनेस्ट review रखेंगे। क्या अभी भी आपको 2022 में या फिर 2023 में आपको Redmi Note 10s smartphone को लेना चाहिए या नहीं, इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बताएंगे। इस स्मार्टफोन का Unboxing करके मैं ऑनेस्ट review रखूंगा। तो गाइस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा एंड चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। और बॉक्स के यहाँ पे मेंशन किया गया है डिवाइस की प्राइस 20,989 रुपीस, लेकिन इससे भी काफी कम कीमत है इस स्मार्टफोन की जो आगे इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। जहाँ दोस्तों बॉक्स के ऊपर स्मार्टफोन की लोगो है, बॉक्स के पीछे मेंशन किया गया है डिवाइस के रनिंग पॉइंट्स, 64 मेगापिक्सल का camera, full H D plus AMOLED screen, इसके अलावा MediaTek G ninety six processor, five thousand milliampere battery और फॉरेस्ट व्हाइट कलर में eight G B RAM one twenty eight G B ROM के साथ ये डिवाइस है। तो चलिए फिलहाल इसी Redmi Note 10s smartphone को सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं और इसके बाद डिवाइस के बारे में डिटेल्स में बताएंगे। और यहाँ पे जो बॉक्स है इसे अनबॉक्स कर दिया और जैसे ही अनबॉक्स करते हैं ऊपर स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है। जहाँ दोस्तों इसी बॉक्स के ऊपर यहाँ पे redmi का ब्रांडिंग के साथ में इस प्रोडक्शन के अंदर है Redmi Note 10s smartphone forest white colour में। एंड बाकी क्या कुछ कंटेंट है चलिए इस बॉक्स के अंदर थोड़ा सा देख लेते हैं। ऊपर यहाँ पे एक सेक्शन भी है, इस सेक्शन के यहाँ पे हमें एक सिम इजेक्टर देखने को मिलता है। इसके अलावा कुछ डॉक्यूमेंटेशन डेफिनेटली यहाँ पे दिया गया है redmi की तरफ से, यूजर गाइड, एंड इसी प्रोडक्शन के अंदर है एक ट्रांसपेरेंट केस कवर और काफ़ी अच्छा केस कवर यहाँ पे दिया गया है, फ़ोन के प्रोडक्शन के लिए डेफिनेटली काम आएगा। एंड यहाँ पे हमें एक अडाप्टर दिया गया है जो सपोर्ट करता है 33 वाट 5 वोल्ट यानी 11 वोल्ट एंड 3 एम्पियर का मैक्सिमम कैपेसिटी है। एंड ये अडाप्टर जो है काफ़ी मजबूत है। एंड इसी अडाप्टर के अलावा यहाँ पे हमें एक टाइप सी केबल भी दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो type A to type C cable. तो ये सभी बॉक्स कंटेंट। आप चलिए स्मार्टफोन को देखते हैं इस प्रोडक्शन से निकाल के। और यहाँ पे देख सकते हो फॉरेस्ट व्हाइट कलर मेरे पास ये Redmi Note 10s smartphone है। जी दोस्तों काफ़ी दमदार स्मार्टफोन है और काफ़ी अच्छा फीचर्स के साथ में है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा आज भी इस स्मार्टफोन की डिमांड है। आपको डेफिनेटली पता चलेगा क्या अभी भी प्राइस रेंज के हिसाब से ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं। लुक्स डिज़ाइन तो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा है। बैक बॉडी की तरफ देखा जाए तो यहाँ पे कैमरा पार्ट बहुत ही अच्छी तरीके से डिज़ाइन किया गया है। डिवाइस के बैक बॉडी में यहाँ पे क्वाड रियर कैमरा देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एलईडी फ्लैश एंड redmi का ब्रांडिंग भी दिया गया है। एंड डिवाइस की जो बैक बॉडी है पॉलीकार्बोनेट यानी प्लास्टिक बैक बॉडी है एंड प्लास्टिक फ्रेम के साथ ये डिवाइस है, लेकिन देखने में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। ग्लास नहीं हुआ तो क्या हुआ, डेफिनेटली काफ़ी मज़ेदार डिज़ाइन है। इस तरफ देखा जाए तो यहाँ पे volume up and down button, power button, इसके साथ में यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ ये डिवाइस है। नीचे की तरफ speaker grill, type C power, microphone, three point five M M audio jack था। एंड डिवाइस की इस तरफ सिम ट्रे, ऊपर की तरफ यहाँ पे हमें speaker grill, noise cancellation microphone and IR blaster भी देखने को मिल जाता है। तो मुझे तो खास करके ओवरऑल स्मार्टफोन के लुक से डिजाइन बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। काफ़ी कम वेट है इस स्मार्टफोन की, डेफिनेटली आजकल यहाँ पे 194 ग्राम, 200 ग्राम, 90 ग्राम दिया जाता है, लेकिन इस स्मार्टफोन की जो वेट है ओनली 178 ग्राम इस फोन की वेट है, जिसकी वजह से डिवाइस काफ़ी ज़्यादा हल्का है। आप जब भी इस स्मार्टफोन को आप अपने हाथ में लोगे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल फील होगा। 8.3 एम एम थिकनेस के साथ ये डिवाइस है एंड डिवाइस को पूरी तरीके से यहाँ पे ऑन कर दिया है। अब चलिए सेटअप कर लेते हैं और बातें करते हैं इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। एंड इस स्मार्टफोन में अलग अलग कलर भी देखने को मिल जाता है। मेरे पास जो कलर है ये है white colour, forest white colour. इसके अलावा इसी स्मार्टफोन में ओशन ब्लू एंड इसके अलावा grey colour, shadow black colour या फिर पेवल व्हाइट कलर, अलग अलग कलर इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाता है। एंड स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में बताऊँ तो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा क्वालिटी का यहाँ पे डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। एक एमोलेड स्क्रीन दिया गया है ऑब्वियसली, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छा कलर वगैरह यहाँ पे देखने को मिल रहा है। 6.43 इंचेस का यहाँ पे एमोलेड स्क्रीन दिया गया है। फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन है, thousand eighteen to two thousand four hundred का पिक्सल से फोर जीरो नाइन पी रखा गया है। एंड फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन दिया गया है। तो प्रोटेक्शन के लिए डेफिनेटली 5 होता तो डेफिनेटली मज़ा ही आ जाता, लेकिन फिलहाल की कंडीशन के हिसाब से जो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 दिया गया है मुझे थोड़ा सा कमी लगा, लेकिन काफ़ी अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है, बहुत ही तगड़ा है। स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के ऊपर बात करूँ तो डिवाइस में हमें यहाँ पे रैम देखने को मिल जाता है eight G B RAM, one twenty eight G B internal storage. Device में अलग अलग वेरिएंट है, four G B, sixty four G B, six G B, sixty four G B, four one twenty eight, six one twenty eight and ये जो डिवाइस मेरे पास है ये है eight G B one twenty eight G B और जो रोम है one twenty eight G B U F S two point two का है। एंड स्मार्टफोन में जो प्रोसेसर दिया गया है काफ़ी एक तगड़ा प्रोसेसर है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हमें मीडियाटेक की तरफ से प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, मीडियाटेक के लिए जी नाइन्टी फाइव। जी हाँ दोस्तों, जी नाइन्टी फाइव एक काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है एंड ये जो प्रोसेसर है two point zero five की गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड के साथ में है। एंड यहाँ पे Mali G seventy six M C four G P U दिया गया है। एंड्रॉइड वर्जन यहाँ पे 11 है और मी वर्जन 12.5, लेकिन अपडेट हो जाएगा 12 एंड यहाँ पे 13 पे। तो गेमिंग के ऊपर बात करो या फिर स्पीड के मामले में ये जो डिवाइस है Redmi Note 10s डेफिनेटली काफ़ी अच्छा डिवाइस है। प्राइस रेंज के हिसाब से डिस्प्ले भी अच्छा मिल रहा है, साथ ही साथ यहाँ पे परफॉर्मेंस यानी जो प्रोसेसर है वो भी काफ़ी अच्छा मिल रहा है। आपको गेमिंग एंड स्पीड के मामले में डिवाइस बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। इसके अलावा डिवाइस की जो यहाँ पे बैटरी दिया गया है वो है five thousand milli ampere battery, साथ में फास्ट सपोर्ट भी है 33 वाट का, यानी तेजी तरीके से डिवाइस चार्ज भी कर पाओगे आप। टाइप सी पोर्ट के साथ डेफिनेटली तो आता ही है। इसके अलावा डिवाइस में जो बैटरी परफॉर्मेंस होगा फुल डे बैकअप आराम से आपको यहाँ पे दे देगा। आप अच्छी तरीके से डिवाइस को चार्ज भी कर पाओगे एंड साथ ही साथ फुल डे यहाँ पे चला भी पाओगे। तो बैटरी परफॉर्मेंस में भी ये जो स्मार्टफोन है Redmi Note 10s smartphone ये काफ़ी अच्छा है। वैसे में डिवाइस आपको लुक्स, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी, परफॉर्मेंस के मामले में कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। एंड इस वीडियो को पूरा देखने के बाद डेफिनेटली आप बताना कि स्मार्टफोन कैसा है प्राइस रेंज के हिसाब से। प्राइस इंपॉर्टेंट है गाइस। डिवाइस की साइड में हमें पावर बटन नजर आता है, जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो पावर बटन के साथ में दिया गया है। जी दोस्तों, साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर है। इसके अलावा फेस अनलॉक से भी इस स्मार्टफोन को आप अनलॉक कर पाओगे।
तो दोनों ही ऑप्शन डेफिनेटली काफ़ी अच्छा है। एंड इसी स्मार्टफोन की जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है मैंने यहाँ पे देखा है वो काफ़ी फास्ट भी है एंड सिक्योर भी है। फेस अनलॉक इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। डिवाइस की यहाँ पे जो कैमरा दिया गया है sixty four plus eight plus two plus two megapixel, यानी quad rear camera back body में यहाँ पे देखने को मिल जाता है हमें, और थर्टीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। जो प्राइमरी कैमरा है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का दिया गया है। यहाँ पे बड़ा सा एक लेंस दिया गया है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, अपर्चर एफ वन पॉइंट एट के साथ में दिया गया है। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस यहाँ पे देखने को मिल जाता है हमें eight megapixel, aperture F two point two, macro lens के लिए two megapixel, aperture F two point four and depth sensor के लिए two megapixel, aperture F two point four. और डिवाइस का जो सेल्फी कैमरा थर्टीन मेगापिक्सल, aperture F two point five के साथ में दिया गया है। डिवाइस के रियर कैमरा के साथ आप वीडियोग्राफी के मामले में फोर के वीडियो थर्टी एफ पी एस पे रिकॉर्ड कर पाओगे। इसके अलावा ten eighty P thirty F P S, sixty F P S, hundred and twenty F P S तक सपोर्ट करता है। एंड डिवाइस की जो यहाँ पे कैमरा क्वालिटी होगा डेफिनेटली काफ़ी अच्छा मिलेगा आपको। रिजल्ट जो आउटपुट है, रिजल्ट है बहुत ही अच्छा है। एंड डेफिनेटली कैमरा के मामले में आपको ये जो स्मार्टफोन है खास करके बहुत ही अच्छा मिलेगा। यहाँ पे काफ़ी सारा फोटोज़ मैंने क्लिक किया है एंड फर्स्ट इंप्रेशन में मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो सेल्फी कैमरा जो नेचुरल फोटोज़ है, क्वालिटी है वो डेफिनेटली आ रहा है। अच्छा क्वालिटी के साथ आप फोटोज़ वीडियो शूट कर पाओगे। डिवाइस की जो यहाँ पे रिजल्ट है वो खास करके आउटडोर एंड डे लाइट में गजब का देखने को मिलेगा। साथ ही साथ इंडोर एंड लो लाइट की परफॉर्मेंस के ऊपर बात करूँ वो भी काफ़ी अच्छा है। एंड काफ़ी सारा अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस के साथ फोटोज़ क्लिक किया है एंड वो भी काफ़ी अच्छा है। एंड बहुत सारे लोग यहाँ पे पूछेंगे कि डिवाइस फाइव जी है या फोर जी है। डेफिनेटली यहाँ पे फोर जी डिवाइस है, लेकिन जो स्पेसिफिकेशन है वो कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा दिया गया है, जिसकी वजह से मैं इस स्मार्टफोन को यहाँ पे Unboxing करके आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। और देखिए प्रॉपर्ली अगर फाइव जी के ऊपर बात करूँ ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में हमें पूरे तरीके से फाइव जी हमें देखने को मिलेगा फिलहाल जो सिनेरियो है उस हिसाब से अगर देखा जाए तो। और चलिए दोस्तों फिलहाल बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में और प्राइस रेंज के हिसाब से डिवाइस कैसा है, ऑनेस्ट मैं review रखूंगा। जी हाँ दोस्तों, डिवाइस में हमें एट जी बी रैम देखने को मिल जाता है, one twenty eight G B internal storage, MediaTek Helio G ninety five एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर लगा हुआ है, सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का रियर कैमरा, थर्टीन मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा, एमोलेड स्क्रीन दिया गया है पंचोल कैमरा के साथ में। और इसी स्मार्टफोन की जो इंडियन मार्केट पर प्राइस फिलहाल है eight G B one twenty eight G B variant का वो है eighteen thousand four hundred and ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के डिवाइस है। तो एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में आपको एक अच्छा खासा स्मार्टफोन मिल रहा है। डेफिनेटली फाइव जी होता तो डेफिनेटली और मज़ा आता, लेकिन डिवाइस के प्राइस रेंज के हिसाब से थोड़ा सा कमी कहीं ना कहीं है, क्योंकि डिवाइस के जो स्पेसिफिकेशंस दिया गया है फिलहाल की कंडीशन के हिसाब से इस स्मार्टफोन की प्राइस सोलह हज़ार, सोलह हज़ार पाँच सौ ऐसा होना चाहिए था, लेकिन स्मार्टफोन की प्राइस थोड़ा सा ओवर प्राइस है, एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है। तो डेफिनेटली एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में आपको अच्छा स्पेसिफिकेशंस मिल रहा है, लेकिन उस हिसाब से नहीं मिल रहा है जो बाकी स्मार्टफोन में दिया जाता है। अगर आप इस स्मार्टफोन को लेने के बारे में सोच रहे हो तो डेफिनेटली ले सकते हो, आपके लिए एक अच्छा डिवाइस होगा। लेकिन अगर आप थोड़ा सा ऐड कर लेते हो पैसा, जैसे कि यहाँ पे two thousand, two thousand five hundred, तो आपको मिल जाएगा Redmi Note 11 Pro Plus 5G जो काफ़ी अच्छा है, प्राइस रेंज के हिसाब से दमदार है। सिक्स जी बी वेरिएंट भी ले सकते हो, आपके लिए बढ़िया डिवाइस डेफिनेटली होगा। तो यही था दोस्तों Redmi Note 10s smartphone की Unboxing और इसी स्मार्टफोन के बारे में मेरा ऑनेस्ट ओपिनियन। आपको कैसा लगा ये डिवाइस प्राइस रेंज के हिसाब से नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।